आज जो मेरा टॉपिक है वो मैं डिस्कस करूँगा raytec guaze के बारे में कि raytec guaze हम एक्स चेस्ट X-Ray के अंदर किस तरह से देख सकते हैं और किस तरह से हमें नज़र आता है। अमेरिका के अंदर एक रिसर्च हुई जिसमें ये देखा गया कि पूरे साल के अंदर जितने भी hospital हैं अमेरिका में, उसमें फोर थाउजेंड गॉजेज जो हैं वो एब्डोमिनल कैविटी के अंदर ड्यूरिंग surgery या चेस्ट कैविटी के अंदर रह गए। और इसी तरह से एक नेल्सन बैले नाम से जज हैं, उनके भी कैविटी के अंदर, एब्डोमिनल कैविटी के अंदर raytec guaze रह गया और जिसकी वजह से उनको पेन फील हुआ। फिर उन्होंने डॉक्टर्स को राब्ता किया तो उनके डिफरेंट एक्सरेज हुए, जिससे पता लगा कि उनके एब्डोमिनल कैविटी के अंदर जो उन्होंने surgery कुछ साल पहले करवाई थी वो guaze जो है वो रह गया। guaze अगर एब्डोमिनल कैविटी के अंदर रह जाता है तो वो पेन कर सकता है, ठीक है, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स जो है सिस्टम वो एक्टिवेट हो जाता है और सम इन्फेक्शन जो है, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन भी जो ये कर सकता है। तो हाँ, ये जो आप सामने पिक्चर देख रहे हैं स्लाइड में, इसके अंदर आप एक ब्लू रिबन सा देख रहे हैं। एक तो साइड से है जो एक पूरे मोटी जो पट्टी है, ठीक है, ब्लू कलर की ये, और एक जो guaze के अंदर एक आप लाइन देख रहे हैं वो ब्लू कलर की, ये रेडियो ओपेक है। मतलब इसमें आप ये हो सकता है कि जब आप X-Ray करवाते हैं तो ये आपको X-Ray के अंदर दिखाई देगी, जिससे हमें पता लग जाता है कि guaze जो है वो एब्डोमिनल कैविटी में या चेस्ट कैविटी में रह गया, और आप फिर उसको पेशेंट को डिस्चार्ज करने से पहले आपको पता लग जाता है तो आप उसको निकाल सकते हैं। इसी तरह की ये दूसरी एक स्लाइड है जिसमें आप ये देख गॉजेस देख रहे हैं कि ये guaze जो है वो जब ये सोक करने के लिए, ब्लड सोक करने के लिए यूज़ किया जाता है ड्यूरिंग surgery, तो ये ब्लू कलर का raytec guaze यूज़ किया जाता है ताकि हमें चेस्ट X-Ray में पता लगे। कुछ रिसर्चेस में ये भी मालूम हुआ कि ये ब्लू कलर कभी-कभी हमें X-Ray में नहीं भी दिखाई देता, तो एक नई इन्वेंशन की गई जिसमें एक रेडियो ओपेक कैप्सुलेटेड थिंग है जो ये ब्लू कलर के अंदर आपको दिखाई दे रही है, ये guaze के अंदर डाली जाती थी। और इसके दूसरी पिक्चर में आप देख रहे हैं कि एक स्कैनर है, वो बिफोर पेशेंट को ओआर रूम से बाहर ले जाने से पहले स्कैन किया जाता है पेशेंट को, ताकि और पता लग जाता है कि इस guaze जो है वो पेशेंट की कैविटी के अंदर कहीं रह तो नहीं गया। तो ये जो है बहुत एक अच्छी इन्वेंशन है जिससे आपकी टाइम की बचत भी होती है और बेशक आप guaze गिन भी लें तो आप इसको दोबारा से इस मशीन के थ्रू स्कैन कर सकते हैं और आपको पता लग जाएगा कि पेशेंट की कैविटी के अंदर, एब्डोमिनल कैविटी में या चेस्ट कैविटी के अंदर कोई guaze तो नहीं रह गया।
ये मेरे पास एक X-Ray है जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, जिसमें आप ये देख रहे हैं कि एक एक तो वायर की आपको, क्योंकि ये पेशेंट जो है ये कैबेज का है, तो इस पेशेंट के जो है वो कैविटी के अंदर आपको ये वायर्स तो नज़र आएंगी, क्योंकि स्टर्नम जो है वो कटता है तो उसके बाद स्टर्नम को जोड़ने के लिए ये आप वायर्स लगाते हैं। लेकिन उसके साथ साथ आपको एक धागा नज़र आ रहा है in middle of the chest. आप देख रहे होगे कि एक धागा है जो घूम रहे हैं और इस पेशेंट के अंदर तीन guaze जो हैं वो रख रखे हुए हैं ख़ुद ही सोक करने के लिए, और पेशेंट जो है वो ये आप guaze देख रहे होंगे जो रह गए। तो ये बेसिकली raytec gauzes हैं जिसकी जिसका जो, जो हमें नज़र आ रहे हैं। तो इसका फ़ायदा ये होता है raytec gauze का कि हमें चेस्ट चेस्ट X-Ray में नज़र आते हैं। नर्स के लिए ये ज़रूरी है कि जब भी वो X-Ray देखे तो इस तरह की चीज़ें वो आ, लगा ज़रूर देखे ताकि आपको पता लगे कि कोई चेस्ट X-Ray में किसी पेशेंट की एब्डोमिनल कैविटी चेस्ट कैविटी के अंदर या एब्डोमिनल कैविटी के अंदर कोई guaze तो नहीं रह गया। इस तरह की अगर लाइंस आपको नज़र आ रही हैं जिस तरह से ये इसमें दिखाई दे रही हैं, बहुत ही ओवर एक्सपोज X-Ray लग रहा है, लेकिन इसमें फिर भी आपको धागा धागा कुछ नज़र आ रहा होगा। जो ये धागा है यही raytec guaze की जो ब्लू कलर की लाइनिंग होती है ये वो है। तो I hope आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी। Thank you.